दोस्तों, cricket के आज के रोमांचक मुकाबले में टीम इंडिया का सामना न्यूजीलैंड से होगा। दोस्तों, अगर आप लोग भी घर बैठे जीतना चाहते हैं दो हजार रुपए का कैश इनाम, तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट में हमें विजेता टीम का नाम जरूर बताएं। आप लोगों में से सही जवाब देने वाले दस भाग्यशाली विनर्स को दिया जाएगा हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से दो हजार रुपए का कैश इनाम। तो दोस्तों, जल्दी से इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट में हमें विजेता टीम का नाम जरूर बताएं। दोस्तों, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के सुपर बारह राउंड से बाहर हुई टीम इंडिया आज टूर्नामेंट की फाइनलिस्ट न्यूजीलैंड के खिलाफ तीन मैचों की घरेलू सीरीज के पहले मुकाबले में खेलने उतरेगी। वहीं भारतीय टीम नए कप्तान Rohit Sharma और नए कोच राहुल द्रविड़ की अगुवाई में खेलेगी। साथ ही कई प्रमुख खिलाड़ी टीम से बाहर हैं। वहीं दोनों ही टीमों के पास यूएई में खत्म हुए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को न जीत पाने के लिए अफसोस करने का वक्त पीछे छूट चुका है। वहीं अगला वर्ल्ड कप भी ग्यारह महीने के अंदर ही होने वाला है और भारत और न्यूजीलैंड के पास यह सीरीज उस टूर्नामेंट के लिए खिलाड़ी तैयार करने का अवसर है। दोस्तों, पहली बार Rohit full time T twenty कप्तान के रूप में भारत का नेतृत्व करेंगे। वहीं टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में संकेत था कि रोहित अपने खेल को पहले से अधिक आक्रामक बना रहे हैं। क्या वह इस अप्रोच को जारी रखेंगे या नई भूमिका नए कोच की सलाह पर अपनी शैली में किसी तरह का बदलाव लाएंगे, ये देखने वाली बात होगी। दोस्तों, भारत को ये तय करना होगा कि श्रेयस अय्यर, ऋतुराज गायकवाड़ और वेंकटेश्वर में से उनका छठे बल्लेबाज कौन होगा। जहां श्रेयस साल की पहली तिमाही में चोटिल होने से पहले मौजूद थे, वही गायकवाड़ आईपीएल के दूसरे चरण के बाद से फॉर्म में चल रहे हैं। वेंकटेश्वर को सेकंड लेग में भी अच्छा था और वह गेंदबाजी का विकल्प पेश कर सकते हैं। वहीं दोस्तों, ये मैच जयपुर में होगा और ये पिच अक्सर बल्लेबाजों के लिए बढ़िया मानी जाती है। इस मैदान पर ज्यादातर स्कोर देखने को मिलते हैं और भारत न्यूजीलैंड मैच में भी यही उम्मीद की जा रही है। यहाँ पर पहली पारी का औसत स्कोर एक सौ सत्तर का होता है। वहीं दोस्तों, ऋषभ पंत बतौर विकेट कीपर ऋषभ पंत पर दाव लगाए जा सकते हैं। पिछले कुछ समय से ऋषभ ने अपने प्रदर्शन में सभी को खासा प्रभावित किया है। वहीं अभी तक सैंतीस टी ट्वेंटी मैचों में पंत एक सौ तेईस के स्ट्राइक रेट के साथ पाँच सौ नब्बे रन बना चुके हैं। वहीं राहुल भी बहुत कमाल की फॉर्म में है और उन्हें अपनी टीम का कप्तान बनाया जा सकता है। वहीं कीवी टीम के खिलाफ भी उनका खेलना बहुत रास आता है और अभी तक न्यूजीलैंड के खिलाफ अच्छी टी ट्वेंटी मैच में दो सौ बयालीस रन बना चुके हैं। वहीं वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में मिचेल ने इंग्लैंड के खिलाफ टारगेट का पीछा करते हुए सैंतालीस गेंदों पर नाबाद बहत्तर रन बनाए थे और मैच जिताऊ पारी खेली थी।